जनवरी वन, स्वागत है आपका Vnation111 के एक नए एपिसोड में, जहां आपके लिए लेकर के आते हैं इंडियन डिफेंस की प्रमुख अपडेट्स को। सबसे पहले तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आज की अपनी अपडेट की शुरुआत करेंगे हम स्ट्राइकर आर्मर्ड व्हीकल को लेकर के आई एक बड़ी अपडेट से। हाल ही में जो अमेरिकी डिफेंस सेक्रेटरी लॉयड ऑस्टिन है, उन्होंने ये अनाउंस किया है कि भारत के साथ मिलकर के वो एक कोलैबोरेटिव एफर्ट को आगे बढ़ाना चाहते हैं, जिसके अंतर्गत जो स्ट्राइकर आर्मर्ड व्हीकल है इनका निर्माण संयुक्त रूप से दोनों देशों के द्वारा किया जाएगा। और इस दौरान उन्होंने ये कहा कि वो स्ट्राइकर के एम शोरैड यानी कि manoeuvre short range air defence system variant पर काम करेंगे। ये एक highly mobile air defence system होगा जो कि लो एल्टीट्यूड एरियल थ्रेट्स को काउंटर करने के काम में आएगा और इसे नए स्ट्राइकर ए वन चेसिस पर बिल्ड किया जाएगा, जो कि दोनों देशों के द्वारा संयुक्त रूप से विकसित किया जाना है। अगर हम Stryker M short range air defence system की बात करें तो ये काफ़ी लीथल है और ये एक मोबाइल एयर डिफेंस सिस्टम है जिसको कहीं भी डिप्लॉय किया जा सकता है और ये अलग-अलग प्रकार के जो लो एल्टीट्यूड के थ्रेट्स हैं इनको काउंटर करने में सक्षम है। इसे नए स्ट्राइकर ए वन चेसिस पर बिल्ड किया जाएगा और माना जा रहा है कि इसमें न सिर्फ हमें short range air defence system देखने को मिलेगा जिसमें हमें ट्रेडिशनल मिसाइल्स देखने को मिलेंगी, बल्कि इसमें एक कटिंग एज 50 किलोवाट का लेजर वेपन सिस्टम भी देखने को मिल सकता है, जिसको हम direct, directed energy M SHORAD के नाम से जानेंगे। अगर हम एम शोरैड की बात करें तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है और माना जा रहा है कि भारत को इसकी टीओटी भी दी जाएगी। ये स्ट्राइकर एट बाई एट प्लेटफॉर्म पर आधारित होगा और इसमें बहुत सारे जो चेंजेस हैं ये अगर भारत के द्वारा इसको सिलेक्ट किया जाता है तो उनके आधार पे किया जाएगा। आपको बताते चले कि जो स्ट्राइकर है इससे सिमिलर जो हमारे पास प्लेटफॉर्म है ये मौजूद है, जो टाटा वैप हो गया या महिंद्रा डिफेंस के द्वारा बनाया गया जो वैप के लिए वो हो गया। तो ऐसे में देखना काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा कि लॉयड ऑस्टिन का ये दावा कहाँ तक सच होता है और क्या भारत स्ट्राइकर की तरफ जाता भी है या नहीं, इसमें भी देखना काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है। हमारी अगली बड़ी अपडेट भारतीय वायुसेना को लेकर के आ रही है। दोस्तों, हमने हाल ही के दिनों में देखा है कि भारतीय वायुसेना जो स्वदेशी प्लेटफॉर्म है इनको लेकर के काफ़ी ज़्यादा उत्साहित नजर आ रही है, खासकर तब जबकि एडिशनल 97 जेट्स की खरीद को मंजूरी मिली है। उसके बाद से एक बड़ा जो दावा था भारतीय वायुसेना का उस पर चर्चा शुरू हुई है, जहां पर कहा गया था कि 2030 तक भारतीय वायुसेना जो 42 स्क्वाड्रन क्षमता है इसको पार कर लेगी। लेकिन क्या सच में ऐसा हो सकता है? देखिए, अभी तो ऐसा नज़र नहीं आ रहा है क्योंकि डिबेट ट्रिगर ज़रूर हुई है। लेकिन आपको बताते चलें कि टू फ्रंट वॉर की स्थिति को देखते हुए भारतीय वायुसेना ये चाहती है कि तकरीबन उनके पास 42 Fighter Squadron की क्षमता हो और ऐसे में जो एडिशनल 97 जेट्स हैं तेजस मार्क वन ए, इनसे एक बड़ा बूस्ट तो मिलेगा, लेकिन इनके आने के बाद भी एक जो बड़ी कमी है ये बनी रहेगी। इस समय भारतीय वायुसेना को 42 स्क्वाड्रन चाहिए एक ऑप्टिमल एयर डिफेंस कैपेबिलिटी को प्राप्त करने के लिए, लेकिन जो करंट स्क्वाड्रन स्ट्रेंथ है ये 31 पर आकर टिकी हुई है, यानी कि जो एस्टिमेटेड टारगेट है उससे भी कम। और पहले ये माना गया था कि 2030 से 32 तक ये टारगेट पूरा कर लिया जाएगा, लेकिन अब ये काफ़ी मुश्किल नज़र आ रहा है क्योंकि भारतीय वायुसेना ऑलरेडी 36 की संख्या में Tejas mark one A variant, mark one variant को ऑपरेट करती है और 18 ट्रेनर का ऑर्डर प्लेस किया गया है।
और तिहत्तर तेजस मार्क वन ए और 97 Tejas mark one A jets की खरीद के बाद भारतीय वायुसेना तकरीबन 2032 से 33 तक 2024 तेजस जेट्स को ऑपरेट करेगी, जो कि एक बड़ा कैपेबिलिटी बूस्ट तो है, लेकिन फिर भी अभी भारतीय वायुसेना को एक लंबा रास्ता तय करना है। भारतीय वायुसेना को इस चीज़ की उम्मीद है कि शायद उन्हें जल्दी 114 जो फाइटर एयरक्राफ्ट है एमआरएफए के अंतर्गत उनकी मंजूरी मिलेगी। और अभी हाल ही में बारह सुखोई थर्टी एम के जेट्स की खरीद को मंजूरी दी गई है, जिसके बाद भारतीय वायुसेना की ताकत काफ़ी बढ़ेगी। अगर हम INDIAN Air Force की एक स्क्वाड्रन की बात करें तो टिपिकली हमें इसमें 18 से 20 फाइटर जेट्स देखने को मिलते हैं। और अगर हम अपकमिंग इंडक्शंस की बात करें तो INDIAN Air Force 2035 तक तकरीबन 314 फाइटर जेट्स को ऑपरेट करेगी, जो कि नए होंगे, और ऐसे में 17 स्क्वाड्रन को ये फॉर्म करेंगे। लेकिन गौर गौर करने वाली बात है कि यहाँ पर यह है, भारतीय वायुसेना को इसी दौरान मिग 21 को 2025 तक कम्प्लीटली रिटायर करना है। 2027 से जगुआर का रिटायरमेंट शुरू हो जाएगा। तो ऐसे में हम ये मान के चल रहे हैं कि भारतीय वायुसेना को तेजस मार्क टू की एडिशनल जो स्क्वाड्रन है इनको भी कंसीडर करना पड़ेगा, तभी जो एस्टिमेटेड टारगेट है ये प्राप्त किए जाएंगे। दोस्तों, हम सब जानते हैं कि defence research and development organisation ने हाल ही में स्मॉल टर्बोफैन इंजन के निर्माण को पूरा करके एक बड़ा माइलस्टोन प्राप्त किया है। और ये जो क्रिटिकल माइलस्टोन है ये आने वाले भविष्य में हमारे जो फ्यूचर के मिसाइल प्रोग्राम है इसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाएंगे। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये जो Manik engine है हमारा, ये हमारे खुद के subsonic cruise missile development programme में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाला है। इस इंजन को गैस टर्बाइन रिसर्च एस्टैब्लिशमेंट के द्वारा विकसित किया गया है। और अगर हम Manik की बात करें तो ये एक क्रूशियल एडवांसमेंट का हिस्सा है, जहां पर ये इंडिजिनस इंजन डेवलपमेंट के मार्ग को प्रशस्त कर रहा है। ये small turbofan engine basically subsonic cruise missile को ध्यान में रख करके विकसित किया गया है। और अगर हम मैन्युफैक्चरिंग की बात करें Manik engine की, तो ये गोदरेज के द्वारा की जा रही है, जो कि एक प्रत्यक्ष प्रमाण है पब्लिक और प्राइवेट एंटिटीज़ के कोलैबोरेशन का, और उसी का परिणाम है कि ये इंजन अब बन के तैयार है। और हाल ही में जो टेस्ट किया गया है Nirbhay Cruise missile का, इसके बाद ये चीज़ें और भी ज़्यादा पक्की हो जाती हैं। डीआरडीओ का ये जो सबसे सक्सेसफुल फ्लाइट टेस्ट था Manik engine का, अब ये मल्टीपल प्लेटफॉर्म के डेवलपमेंट में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा, जो कि सबसोनिक क्रूज मिसाइल के होंगे। अब अगर हम प्रोजेक्ट्स की बात करें तो सबसे पहली जो मिसाइल होगी वो एक ग्राउंड लॉन्च क्रूज मिसाइल होगी। जी हाँ, ग्राउंड लॉन्च क्रूज मिसाइल में हमें जो मिसाइल देखने को मिलेगी ग्राउंड लॉन्चर से लॉन्च किया जा सकेगा और इसमें हमने सक्सेस भी प्राप्त कर ली है। उसके बाद सबमरीन लॉन्च क्रूज मिसाइल देखने को मिलेगी और इस समय जो submarine launch cruise missile variant है इसकी टेस्टिंग चल रही है और बहुत जल्दी इसका एक लाइव टेस्ट हमें देखने को मिलने वाला है। उसके बाद एक एयर लॉन्च क्रूज मिसाइल होगी जिसका डेवलपमेंट आगे बढ़ाया जाएगा और रिपोर्ट्स पे कहा जा रहा है कि डीआरडीओ के द्वारा ऑलरेडी एक air launch subsonic cruise missile का डेवलपमेंट शुरू कर दिया गया है। और फिर आएगा शिप लॉन्च क्रूज मिसाइल जो कि भारतीय नौसेना के वॉरशिप्स को ध्यान में रख करके बनाई जाएगी और इससे भारतीय नौसेना के वॉरशिप्स की जो स्ट्राइक कैपेबिलिटी है ये काफ़ी ज़्यादा इन्हेंस होगी। यानी एक Manik engine के सक्सेसफुल टेस्ट के बाद कई मिसाइल के डेवलपमेंट के रास्ते अब खुल चुके हैं।
हमारी अगली बड़ी अपडेट भारतीय वायुसेना को लेकर के आ रही है। जैसे कि हम सब जानते हैं, भारतीय वायुसेना बड़ी संख्या में जैगुआर फाइटर्स को ऑपरेट करती है और इसी बीच भारतीय वायुसेना के द्वारा एक request for technical and commercial proposal issue किया गया है, जहां पर भारतीय वायुसेना अपने Jaguar Darin 3 Fighter Jet में एक सिग्निफिकेंट अपग्रेड पैकेज को लेकर के काफ़ी गंभीर है और बात करती नजर आ रही है। INDIAN Air Force इस समय Jaguar Darin 3 Fighter Jets के लिए एक नई क्लोज कॉम्बैट मिसाइल को ऐड करने के बारे में विचार कर रही है, जो कि संभवतः next generation close combat missile या NGCCM होगी, जिसकी बात हम कर रहे हैं। NGCCM basically MBDA advance short range air to air missile, जिसको हम ASRAAM के नाम से जानते हैं, उसका लाइसेंस प्रोड्यूस वेरिएंट है, जो कि एक शॉर्ट रेंज की एयर टू एयर मिसाइल है। हालांकि प्रीवियस मीडिया रिपोर्ट्स में ये दावा किया गया था कि जैगुआर Fighter Jets में जो NGCCM है, यानी next generation close combat missile है, इसका इंटीग्रेशन पूरा किया जा चुका है। लेकिन जो टेंडर है ये सजेस्ट कर रहे हैं कि या तो अभी जो लाइव फायर टेस्टिंग है ये पूरी नहीं की गई है, या फिर जो प्रीवियस ट्रायल थे ये लिमिटेड थे कैप्टिव ट्रायल तक। तो इसके बाद अब ये माना जा रहा है कि आगे की जो कार्यवाही है ये शुरू की जाएगी। इसके अलावा जो HMDS है पायलट के लिए, यानी हेलमेट माउंटेड डिस्प्ले सिस्टम है, इसको भी अपग्रेड किए जाने की बात की जा रही है, जिससे पायलट की सिचुएशनल अवेयरनेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगी और टारगेटिंग कैपेबिलिटी भी काफ़ी ज़्यादा इन्हेंस होगी। और जितने भी क्रिटिकल फ्लाइट और टारगेटिंग इन्फॉर्मेशन है ये सीधा पायलट को उनके हेलमेट के वाइजर पर प्राप्त होगी। आपको बताते चलें कि इस समय भारतीय वायुसेना ने NGCCM को सेलेक्ट किया है प्राइमरी मिसाइल के तौर पर। और ख़ास बात यह है कि Jaguar Darin 3 के अलावा जो बाकी के दो वेरिएंट्स हैं, डैरन 1 और डैरन 2, इनको रिप्लेस किए जाने की भी तैयारी शुरू कर दी गई है। और माना जा रहा है कि 2027 से 28 तक चरणबद्ध तरीके से रिटायरमेंट की जो प्रक्रिया है यह भारतीय वायुसेना के द्वारा आगे बढ़ाई जाएगी। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। मिलता है अगले वीडियो में कुछ और अपडेट्स के साथ। हम आशा करते हैं ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिए, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए।